Hello dear friends, how to check Kuwait visa original and fake. आपका वीज़ा original है या फेक है, इसको कैसे चेक करेंगे, इससे रिलेटेड मैंने कई एक वीडियो बनाई है। लेकिन ये आज वीडियो बनाने का मकसद ये है कि कुवैत मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने एक अपना ऐप लॉन्च कर दिया, जिसके ज़रिए से बहुत ही आसान तरीके से आप अपना वीज़ा नंबर डाल करके आप अपनी स्टेटस ही पता कर सकते हैं और आपका original वीज़ा है या डुप्लीकेट वीज़ा है इसको भी बड़ी आसानी से पता कर सकते हैं। अगर वो एक्सपायर हो चुका है तो वो भी इनवैलिड करके बताएगा और आपका जो कोड होता है बार कोड, उसको भी स्कैन करके आप पता कर सकते हैं। यह मिनिस्ट्री ऑफ कुवैत का एक ऑफिशियल ऐप है। अगर आपने इसको डाउनलोड किया और डाउनलोड करने के बाद जैसे जो मैं बताऊंगा उस हिसाब से आपने किया तो आप अपने घर बैठे अपने ही मोबाइल से आप अपने वीज़े को चेक कर सकते हैं। लेकिन एक बात और, इससे रिलेटेड मैंने कई एक वीडियो बनाई है और मैंने उस वीडियो में बताया है कि कैसे आप अपने वीज़े को चेक कर सकते हैं और कई एक तरीका बताया है, वो भी सब चीज़ें ऑफिशियल साइट लिंक के ज़रिए से मैंने बताया था। लेकिन आज कुवैत का एक ऑफिशियल ऐप है, उसके ज़रिए से भी आप पता कर सकते हो, जो लेटेस्ट ही अभी लॉन्च हुआ है। तो चलिए फटाफट हम जानते हैं कि कुवैत वीज़े को हम कैसे चेक करेंगे। तो चलिए हम ले चलते हैं आपको मोबाइल की स्क्रीन की तरफ। जैसे ही इस ऐप को ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा। दो तीन तरह का ऑप्शन है, यहाँ पर आप क्लिक करके अपने वीज़े की स्टेटस को पता कर सकते हैं, original या फेक है। यहाँ पर हम देखेंगे सबसे पहले कि कुवैत का ये ऑफिशियल ऐप है जो आपको इस तरीके स्क्रीन पे शो हो रहा, लिखा हुआ है privacy policy design and development by ministry of interior, यानी कि कुवैत मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से इस ऐप को लॉन्च किया गया है, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेगा। अगर आप पूरी वीडियो देखते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक में मिल जाएगा इस ऐप का, और लास्ट में बताऊंगा प्ले स्टोर से कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ नहीं करना, कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर क्यू आर स्कैन वगैरह कर सकते हैं, लेकिन सबसे पहले चलिए हम ऑप्शन को समझते हैं। जैसे कि आपके पास वीज़ा है तो निकाल लीजिए उस वीज़े को, और वीज़े निकालने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस रहेगा। यहाँ पर वीज़ा नंबर शो हो रहा है, वीज़ा नंबर आप यहाँ पर डाल सकते हैं। M O I reference number, यहाँ पर वीज़े में एक नंबर मिल जाता है, उसको भी यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं। और आपका जो पासपोर्ट नंबर है उस पासपोर्ट नंबर को भी यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद इंक्वायरी वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो ये आपका थोड़ी देर बाद स्टेटस बता देगा कि आपका वीज़ा original है या फेक है। इसके अलावा बहुत सारे और भी ऑप्शन हैं इसी ऐप में, जो दो तीन तरह के ऑप्शन हैं, उसको भी चलिए चेक कर लेते हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि वेरीफाई इंक्वायरी है, तो हम इंक्वायरी वाले पे तो क्लिक कर दिए। अब हम स्कैनिंग कोड पे, तो इस तरीके से परमिशन मांगेगा आपके। ये बैक कैमरा ऑन हो गया। बैक कैमरा ऑन होते हुए आप वीज़े की कॉपी पीछे रखेंगे और जो उसके पीछे एक कोड होता है यानी कि बार कोड होता है उसको स्कैन करेंगे। जैसे ही स्कैन करेंगे आपके सामने मोबाइल पर इसी ऐप पे सारी डिटेल आ जाएगी, किसके नाम से वीज़ा इशू है, कौन इसका ऑनर है, कैसे क्या हिसाब किताब है, सब कुछ क्लियरली पता चल जाएगा। इसके बाद नीचे आ जाएंगे, नीचे में भी वही स्कैन करने के लिए आपको ये ऑप्शन दिखा रहा है, वहाँ से भी आप डायरेक्ट ऑन करके अपना बैक कैमरा ऑन कर लीजिएगा, एक मरतबा परमिशन मांगेगा, उसके बाद फिर आपका ओपन होता रहेगा और आप स्कैन करके अपने वीज़े को फेक या original में कन्वर्ट करके यानी कि पता कर सकते हैं कि हमारा कौन सा वीज़े की क्या स्टेटस है। इसके अलावा यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं ना, बस ये दो तीन तरह की सर्विस जो आपको प्रोवाइड करता है कुवैत ऑफिशियल ऐप, और यहाँ से अपना वीज़ा आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं। इस ऐप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है तो डायरेक्ट Kuwait visa लिख करके आप प्ले स्टोर से इस लोगों के हिसाब से आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और ये सारी सुविधाएं आप उठा सकते हैं। अगर कोई भी न्यू फ्रेशर आने वाला है या किसी को वीज़ा इशू हो रहा है या किसी के पास वीज़ा है, किसी को स्टेटस पता करना है, उसको ये वीडियो आप शेयर कर सकते हैं। बड़ी आसानी से आप अपने ही मोबाइल से घर बैठे अपने वीज़े की स्टेटस और original और फेक का सिस्टम आप पता कर सकते हैं बड़ी आसानी से, जो कि कुवैत मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से ये ऑफिशियल ऐप है और इस पर भरोसा करने लायक है। इसके अलावा और भी बहुत सारे रास्ते मैंने बताए हैं। कुवैत वीज़ा अमाफा सर्च करिए यूट्यूब पर और आप मोर इन्फॉर्मेशन गेन करिए। Subscribe now.